हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है अपने चैनल पर जिसका नाम है lets hack the programming. तो क्या आपने कभी एक बात सोची है कि आप किसी के नेटवर्क को इंटरसेप्ट कर सकते हो? हाँ या ना, कमेंट में ज़रूर जवाब दीजिए, वरना आपको वीडियो में सब कुछ मिल ही जाएगा कि आपको कैसे इंटरसेप्ट करना है। तो आप जो भी पर्सन विक्टिम इंटरनेट पर सर्च करेगा वो सब आपको पता होगा। आप उस चीज़ का अलाउ करोगे तो वो उस वेबसाइट पर जा सकता है, अदरवाइज नहीं जा सकता। तो आज हम बात करेंगे नेटवर्क इंटरसेप्ट को लेके। तो आपका स्वागत है अपने चैनल पर जिसका नाम है lets hack the programming और मैं हूं एनोनिमस। तो आज हम बात करेंगे नेटवर्क इंटरसेप्ट हम कैसे करते हैं, इसमें हमें क्या क्या चीज़ें चाहिए, क्या क्या नहीं चाहिए। तो बेसिकली जो हमारी ये वीडियो है एजुकेशनल पर्पज़ के लिए है। अगर कोई भी इसका मिसयूज़ करता है तो हमारी चैनल की जिम्मेवारी नहीं रहेगी। तो वो आपको सोचना है, आपको इसको किस हिसाब से यूज़ करना है। तो हम बात कर रहे हैं काली लिनक्स की कि हम काली लिनक्स में नेटवर्क इंटरसेप्ट कैसे करेंगे। तो जो कि हमारे प्रीवियस लेक्चर थे वाईफाई क्रैकिंग को लेके, तो ऑलमोस्ट हमारे कंप्लीट हो चुके हैं। तो अब हम ये नया सेशन इस पर स्टार्ट करने जा रहे हैं। वाईफाई हैक करने के बाद जितने भी उस वाईफाई से क्लाइंट अटैच होंगे, हम उनका पता कैसे लगाएंगे और उनके नेटवर्क को इंटरसेप्ट कैसे करेंगे कि वो जो मोबाइल या जो भी विक्टिम यूज़ कर रहा है लैपटॉप मोबाइल, उनको हम एज अ राउटर हम उनको दिखाएंगे कि हम राउटर हैं, कि आप जो भी इंटरनेट पे सर्फ कर रहे हो हम उसको अलाउ करेंगे, तब आप उस इंटरनेट की उस वेबसाइट पे जा सकते हो। तो वो सब हमें पता चलेगा कि कौन सा विक्टिम किस आईपी से क्या काम कर रहा है। तो उसमें आपके यूज़र नेम, पासवर्ड सब कुछ आ जाएंगे। तो हम बात कर रहे हैं काली लिनक्स पे, बाकी हम आपको प्रैक्टिकल करके दिखाएंगे। अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब करके जाएं कि आपको फ्यूचर अपडेट्स मिलते रहें अपनी हैकिंग से रिलेटेड, ethical hacking से रिलेटेड। तो हम चलते हैं अपनी कंप्यूटर की स्क्रीन पर।
तो हेलो फ्रेंड, जैसे कि हम अपने कंप्यूटर की स्क्रीन पर आ चुके हैं। कंप्यूटर की स्क्रीन पर आने के बाद हमें नेटवर्क इंटरसेप्ट कैसे करना है मैं आपको थोड़ा बता देता हूं कि हमें इंटरसेप्ट कैसे करना है। कि हमें जो हमारा राउटर रहेगा और जो हमारे विक्टिम्स रहेंगे उनके बीच में हमें एक कनेक्शन बनाना है, मैन इनटू मिडल अटैक। तो मैन इनटू मिडल अटैक का मतलब क्या होता है कि वो जो विक्टिम्स कुछ भी सेंड करेंगे राउटर पे तो वो पहले हमारे पास आएगा, हम उसको राउटर पे भेजेंगे और तब वो राउटर उसको इंटरनेट पे भेजेगा। तो वहाँ से वो जितने भी रिक्वेस्ट सेंड करेगा या रिसीव करेगा तो वो हमारे थ्रू रहेंगी और हम जितने भी रिक्वेस्ट आएंगी तो उन सबको हम देख सकते हैं कि उस विक्टिम ने इंटरनेट पर क्या एक्सेस किया, चाहे वो FACEBOOK का पासवर्ड हो या जीमेल का पासवर्ड हो या कुछ भी हो, वो सब हमारे थ्रू जाएगा तो हम उन चीज़ों को एक्सेस कर सकते हैं। तो हमें यहाँ पे करना क्या है कि जो हमारी काली लिनक्स रहेगी हम उसको ओपन करते हैं। और इसके रिगार्डिंग अगर आपको ये करते टाइम कुछ भी प्रॉब्लम आती है तो आप मेरे को कमेंट ज़रूर करें कि ताकि मेरे को पता चले कि हमारे जो सब्सक्राइबर हैं उनको क्या प्रॉब्लम आ रही है और मैं उसी के रिगार्डिंग आपको वीडियोस प्रोवाइड कर सकूं। तो हम यहाँ पे जो हमारी काली लिनक्स है हम उसको ओपन कर लेते हैं। जैसे कि हमारी काली लिनक्स है वो ऑलमोस्ट यहाँ पे स्टार्ट हो ही चुकी है। तो हम काली स्टार्ट करने के बाद हमें क्या करना है मैं आपको थोड़ा बेसिक से समझा देता हूँ। और अगर आपने वाईफाई क्रैकिंग के वीडियोस नहीं देखे हैं तो वो आप एक बार जाके ज़रूर देखें। मेरे जो चैनल है उसकी प्लेलिस्ट में है ethical hacking free A to Z, तो आप उस प्लेलिस्ट को चेक कर सकते हैं और फर्स्ट लेक्चर से आप इस सब को देख सकते हैं कि आपने ethical hacking में स्टार्ट कहाँ से करना है और कहाँ तक ये जा सकती है। तो जैसे कि हमारी यहाँ पे काली है वो स्टार्ट हो चुकी है। तो हम काली के अंदर यूज़ करेंगे टर्मिनेटर का। तो टर्मिनेटर की भी वीडियोस मैंने अपने चैनल पर डाल रखी है कि आप टर्मिनेटर कैसे डाउनलोड करके और कैसे इंस्टॉल कर सकते हो अपनी काली लिनक्स के अंदर और उसको कैसे यूज़ करना है उसकी भी वीडियोस मेरे चैनल पर पहले से हैं, तो आप उनको भी जाके देख सकते हैं। तो हम यहाँ पे टर्मिनेटर का यूज़ करेंगे। तो सबसे पहले जो हमारा रहेगा कि जो हमारे सब्सक्राइबर हैं वो कहते हैं कि हमें वाईफाई पे टेस्ट करना है, तो सबसे पहले हम वाईफाई पे ही टेस्ट करेंगे कि हम वाईफाई के नेटवर्क को कैसे इंटरसेप्ट कर सकते हैं, उससे जितने भी क्लाइंट्स उससे कनेक्ट हैं हम उनकी जानकारी इकट्ठा कैसे कर सकते हैं कि कितने क्लाइंट्स इस टाइम एक्टिव है एक राउटर पे और वो इंटरनेट पे क्या एक्सेस कर रहे हैं। तो उसके लिए हम यहाँ पे जो हमारी रहेगी USB wifi receiver, हम उसको यहाँ पे कनेक्ट करते हैं सबसे पहले।
जैसे कि हमारा यहाँ पे जो वाईफाई कनेक्शन है वो हमारा यहाँ पे कनेक्ट हो चुका है, जो कि है don't connect I am virus. तो ये एक्चुअली में मेरे ही राउटर का नाम है। तो हम इस पर सबसे पहले टेस्टिंग करेंगे और जो हमारी वायर्ड कनेक्शन है उसको कर देते हैं हम यहाँ पे डिस्कनेक्ट, ताकि हमारे किसी भी सब्सक्राइबर को ये ना रहे कि हमने ईथरनेट पे इसको ट्राई किया है, तो हम वाईफाई पे ट्राई कर रहे हैं। आप देख सकते हो यहाँ पे वाईफाई कनेक्ट है। तो सबसे पहले जो हमारी काली की आईपी है हम उसको यहाँ पे देखेंगे कि हमें काली लिनक्स में कौन सी आईपी मिली है और कितने नंबर पर मिली है। तो उसके लिए हम कमांड का यूज़ करेंगे if config. तो जैसे ही हम इस कमांड का यूज़ करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा जो ईथरनेट है, लैन कनेक्शन है, तो वो हमारा यहाँ पे ऑफ है। इसी वजह से उसकी आईपी यहाँ पे हमें नहीं शो हो रही है। ठीक है, जो हमारा WLAN 0 है उसकी हमें यहाँ पे वाईफाई शो हो रही है। तो जो हमें आईपी मिली है वो है 192.168.1.10। ठीक है, तो जो ये 10 है ये मतलब इसका सब आईपीज़ हैं कि हमें 10 आईपी मिली है। तो इसकी जो मेन आईपी होती है, जो एडमिन की आईपी होती है, आपने काफ़ी बार देखा भी होगा अगर आप एक राउटर यूज़ करते हो, वाईफाई कनेक्शन है आपके पास, तो जो एडमिन की डिफ़ॉल्ट आईपी होती है वो होती है 192.168.1.1। वो डिफ़ॉल्ट आईपी होती है राउटर की। ये डिफ़ॉल्ट आईपी होती है राउटर की 1 या फिर 0.0। तो हमें यहाँ पे मिली है 10, मतलब हम इस राउटर के क्लाइंट है जो कि 10वें नंबर पर आते हैं, जितने भी इससे डिवाइस या क्लाइंट इस टाइम कनेक्ट है, तो हम 10वें नंबर पे है। तो हमें क्या करना है, आईपी स्कैन करनी है कि कौन सी आईपी पे इस वक्त कौन सा डिवाइस कनेक्ट है। तो सबसे पहले हमें वो चेक करना पड़ेगा, तो वो हम यहाँ पे करेंगे कमांड पोर्ट्रेट में। तो इसको आप ग्राफिकली भी कर सकते हो। तो ग्राफिकली के मैं आपको आने वाले नेक्स्ट लेक्चर में बता दूंगा कि जिनको कमांड पोर्ट्रेट में करने में थोड़ी सी दिक्कत होती है वो अपना ग्राफिकली भी इसको कर सकते हैं कि ग्राफिकली इसको कैसे करना है वो करेंगे हम एनमैप के थ्रू, कि एनमैप में हमें आईपीस कैसे स्कैन करने की, उन पे जितनी सर्विसेज रन होंगी वो हमें पता चल जाएगा, कौन से पोर्ट्स ओपन होंगे और पोर्ट्स जोन से ओपन होंगे उनकी वल्नरेबिलिटीज़ हम चेक करेंगे। उनके थ्रू हम उन फ़ोन्स में, उन लैपटॉप में एक मलवेयर भी इंजेक्ट कर सकते हैं। तो आप समझ ही गए होंगे मैं कहना क्या चाहता हूँ, मैन इनटू मिडल अटैक आपको पता ही होगा। तो हम यहाँ पे आईपी स्कैन करने के लिए सबसे पहले यूज़ करेंगे net डिस्कवर का। तो net डिस्कवर का मैं आपको थोड़ा बता देता हूँ। net डिस्कवर, इसमें हम हेल्प का यूज़ करेंगे। तो हेल्प से हमें ये कैसे यूज़ करना है उसके बारे में हमें सारी जानकारी मिल जाएगी यहाँ पे। तो आप इस कमांड का भी यूज़ करके उसको अच्छे से यूज़ कर सकते हैं कि जो चीज़ें मैंने आपको नहीं बताई। वैसे इसमें net डिस्कवर में कराने को तो बहुत कुछ है, बट जो चीज़ आपको ज़रूरत है आप वही करें, तो मैं आपको वही करा रहा हूँ। बाकी आप हेल्प का यूज़ करके इसके जितने भी हमें यहाँ पे कमांड्स यूज़ करनी है उनके बारे में बता रखा है। I device, range, file, filter, जितना हमें यूज़ करना है आप कर सकते हो। तो हम यहाँ पे यूज़ करेंगे रेंज। हम यहाँ पे रेंज स्कैन करेंगे। तो हम रेंज कैसे स्कैन करेंगे मैं आपको बता देता हूँ। net डिस्कवर, तो जैसे कि यहाँ पे बता रखा है आर से हमें रेंज स्कैन करनी है तो हम आर लगाएंगे और उसके बाद जो हमारी आईपी है 192, ये वाली 192.168.1, और उसके बाद जो डिफ़ॉल्ट आईपी होती है राउटर की, तो हमें वहाँ से लेके हम यहाँ पे 24 आईपी स्कैन करेंगे। तो मैं 24 कर रहा हूँ, आप ज़रूरी नहीं कि आप भी 24 करें, तो आप 254 तक इसकी आईपी स्कैन कर सकते हो। तो उनसे स्कैन करने पे हमें ये पता लग जाएगा कि कौन से डिवाइस उस राउटर से, मतलब जिस राउटर से हम कनेक्ट हैं, इस राउटर से कौन कौन से डिवाइसेस कनेक्ट हैं, उन पे कौन कौन सी सर्विसेज अभी चल रही हैं, कौन कौन से पोर्ट्स ओपन हैं और कौन कौन से पोर्ट्स में क्या क्या वर्नरेबिलिटीज़ हैं, उन्हीं वर्नरेबिलिटीज़ का हम यहाँ पे यूज़ करेंगे। ठीक है, तो हम इसको करते हैं यहाँ पे एंटर। तो जैसे ही हमें एंटर किया, ये थोड़ा टाइम लेगा आईपीस को स्कैन करने में, तो आप थोड़ा इसको समय दें ताकि आईपी स्कैन करके आपको इन्फॉर्मेशन सारी दे सके। तो जैसे हमने इसको वाईफाई पे किया है, हम इसको एज अ लैन कनेक्शन पे भी कर सकते हैं कि इथरनेट पे। तो हम यहाँ पे इसको थोड़ा करते हैं क्लोज, तो हम इसको करते हैं इथरनेट पे। तो इथरनेट की जो हमारी आईपी थी वो हमें पहले यहाँ पे कनेक्ट करना पड़ेगा अपने लैन कनेक्शन को। तो अगर आपको यहाँ तक आने में भी कुछ प्रॉब्लम फेस आती है तो आप मेरे को एक बार कमेंट ज़रूर करें ताकि मैं उसके रिगार्डिंग आपको दे सकूँ। और नेक्स्ट वीडियो जो हमारी रहेगी वो रहेगी ग्राफिकल मतलब एनमैप पे, तो आप उसके लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें कि आपको फ्यूचर अपडेट्स मिलते रहें कि अभी हमारे लेक्चर में क्या चल रहा है क्या नहीं, और आप अपडेटेड रहें। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन भी ऑन रखें कि हम जब भी वीडियोस डालें आपको तभी तुरंत के तुरंत पता लग जाए। तो हम यहाँ पे करेंगे if config. तो हमारी जो इथरनेट की आईपी है वो हमें यहाँ पे शो हो रही है, तो हम इसको स्कैन करते हैं net डिस्कवर पे। तो इतना ही थोड़ा टाइम लेते हैं, मैं आपको मैन इनटू मिडल अटैक के बारे में थोड़ा अच्छे से समझा देता हूँ कि मैन इनटू मिडल अटैक होता क्या है। कि राउटर और क्लाइंट्स के बीच में हमें एक कनेक्शन लगाना है जो कि मैन इनटू मिडल अटैक उसको हम बोलते हैं। तो मतलब जितने भी उस राउटर से फ़ोन, लैपटॉप, पीसी जितने भी कनेक्टेड होंगे वो सब जितना भी डाटा सेंड करेंगे, जितने भी रिक्वेस्ट सेंड करेंगे, रिसीव करेंगे, वो हमारे थ्रू होगी और हमारे थ्रू होगी तो हम उसको इंटरसेप्ट करके देख सकते हैं कि उसने क्या रिक्वेस्ट भेजी है। हम एग्जांपल के तौर पे देखते हैं कि अगर उसने गूगल एक्सेस करना है तो वहाँ पे वो डालेगा www या फिर HTTP HTTPS google.com। तो वो रिक्वेस्ट सबसे पहले हमारे इस काली मशीन के अंदर आएगी कि उस विक्टिम ने उस IP से ये रिक्वेस्ट डाली है। अगर हम उसको अलाउ करेंगे तो वो राउटर पे जाएगी और राउटर से वो इंटरनेट पे जाएगी। तो जैसे ही वहाँ से कनेक्शन हमें रिसीव होगा तो वो डायरेक्ट उस क्लाइंट के पास नहीं जाएगा, वो राउटर से हमारे पास आएगा। हम उसको बीच में देख सकते हैं कि उसने क्या रिक्वेस्ट सेंड की थी और वो क्या रिसीव कर रहा है, तो वो हम उसको भेज सकते हैं विक्टिम की IP पे। तो इस तरह से हम मैन इनटू मिडल अटैक करेंगे। इससे आप बहुत कुछ जानकारी जुटा सकते हो कि कौन सा विक्टिम क्या सर्च कर रहा है इंटरनेट पर, उसमें आपको यूज़र नेम, पासवर्ड बहुत कुछ मिल सकता है। तो अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो हम आपको एक ही बात कहते हैं कि ये वीडियो सिर्फ एजुकेशनल पर्पज़ के लिए है, तो इसको कोई भी मिसयूज़ ना करें। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके जाएं फ्यूचर अपडेट्स के लिए। इसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि आपने इंटरसेप्ट कैसे करना है। यहाँ पे हमें इंफॉर्मेशन हमने गैदर की थी कि कौन कौन से क्लाइंट्स कनेक्टेड हैं और जो इनकी IPs और मैक एड्रेस आएंगे उन्हीं को हम यूज़ करके आगे इनको इंटरसेप्ट करेंगे। तो अगली वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर जाएं ताकि आपको अगले वीडियोस का अपडेट मिल सके। तो thank you for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।